नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां ये बीज बड़े से बड़े रोगों को मिटा देता है तभी इसका उप्योग 4000 वर्षों से होता आ रहा है आये जानते हैं इस तो इसके साथ साथ निम के बीज से भी बहुत से लाव होते हैं क्या आप निम के बीज के होने वारे फायदों के बारे में जाना चाहते हैं तो सुनिए हमारे इस वाइस वर को निम के बीज किस प्रकार से उप्योगी हैं इस बात में कोई राज नहीं है कि निम की पत्तियो में कपड़ों और खाद्य पदार्थों को कीटों से बचाने के लिए नीम का उपयोग प्राकृतिक नाशक की तरह किया जाता है नीम के बीज भी बहुत उपयोगी हैं यहां नीम के बीज के हम आपको 10 उपाय बता रहे हैं जिससे आपको यह फायदे होंगे सबसे पहले तो त्वचा की देख भाल के लिए नीम के बीज के तेल का उपयोग समानेता हर्बलोत पादों में घटक के रूप में किया जाता है यह लावकारी तेल, साबून, क्रीम, लोशन, फेश वोश इत्यादी में मिलता है क्योंकि यह एक प्राकृतिक, एंटिफंगल और जैसे सोरेसिस, एकजिमा, मुहां से रिंग वर्म इत्यादी में किया जाता है, नीम के बीज के तेल से आपकी तवचा नर्म, चिकनी और चमकदार बनती है, इससे तवचा स्वस्थ और दाग धब्बों से मुक्त रहती है, बालों की देख भाल, जिहां, समानियता हर्बल जैंपू में नीम का तेल होता है, नीम तेल युक्त शैंपू का बालों पर शांदार प्रभाव पड़ता है, नीम युक्त शैंपू से बाल धोने पर नवे केवल सुन्दर दिखते हैं, बलकि यह बालों के जढ़ने और समय से पहले बालों के सफ़ेद होने जैसी कर सकते हैं, आँखों और कानों के लिए मरहम के रूप में, जीहां नीम के बीज के सत्व का उप्योग आँखों और कानों के लिए मरहम और ड्रॉप बनाने में किया जाता है, इनमें इंटी बैक्टिरियल गुन होता है, जो आँखों और कानों में संक्रमन पैदा करने वा बहुत प्रभावी तरीके से किया जा सकता है। जन्मनी अंतरण के लिए नीम प्रभावी रूप से उपयोगी है महिलाओं में गर्भावस्था को रोकने के लिए नीम के तेल का उपयोग लुब्रिकेंट के रूप में किया जा सकता है यदि आप परिवार प्रारंब करने की योजना बना रहे हैं तो निश्चित ही आपको नीम का उपयोग नहीं करना चाहिए गर्भाती माओं को भी इससे दूर रहना चाहिए पिसूओं को दूर करने में सहायक नीम का तेल आपके पालतू जानवर के लिए भी उपयोगी होता है यदि आपका कुता या बिल्ली पिसूओं से संक्रमित है तो उनके बालों पर नी या सुरक्षा के बारे में चिंता करने की भी आउशकता नहीं होगी मिट्टी के पोशक बनाता है यह नीम के बीजों से तेल निकालने के बाद जो आउशेश बजता है उसमें नीम की टिकिया बनाई जाती है मिट्टी को पोशक बनाने के लिए इस जैविक पदार्थ के र कीट निरोधक है माली बागीचे में पाए जाने वाले विभिन्य प्रकार के कीड़ों जैसे इल्ली घून तिद्डी जिंगूर इत्यादी को पेन पवधों से दूर रखने के लिए इसका उप्योग करते हैं आप घर पर भी चीटी, दिमक, तिलचटे, मक्षी, खटमल, इत्यादी को दूर रखने के लिए निम के तेल का उप्योग कर सकते हैं कित नाशक और्गेनिक खेती करने वाले क्रिषक कीटों के संक्रमर को रोकने के लिए नीम के बीज के तेल का उपयोग करते हैं नीम के पीसे हुए बीजों को रात भर पानी में भिंगो का रखा जाता है तथा इस पानी का फसलों पर छिड़काओ किया जाता है यह छिड़का हैं अन्य बिमारियों के उप्चार में भी यह सायक होता है निमके पेंड बड़े पत्तों और बीजों से चाय बनाई जा सकती है हलांकि यह बहुत अधिक कड़वे होते हैं तथा इन्हें पीना बहुत मुश्किल होता है परन्तु यह स्वास्थ के लिए बहुत लाफ़ दाय सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धनिवाद नमस्कार दोस्तों